तो moto Edge 50 Pro यार इस फोन की हाइप अलग ही हो गई, हो सकता है इसकी प्राइसिंग को लेके हो गई है, लेकिन काफ़ी वीडियोस में UFS 2.2, इसकी बैटरी लाइफ, इसकी हीटिंग को लेके काफ़ी चीज़ें इग्नोर की जा रही हैं, बट इस वीडियो में कुछ इग्नोर नहीं होगा, बहुत डेप्थ में ये रिव्यू है। होप आप लोग को वीडियो पसंद आए। पहली बार इस चैनल पर आए हो तो मेरा नाम है प्रभ विर्क, प्लीज़ सब्सक्राइब करना अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है। देखो बॉक्स कंटेंट में दो तरीके हैं, एक तो ये जो बॉक्स कंटेंट आपको मैं दिखा रहा हूँ, मिलता आपको सब कुछ है, लेकिन 125 वॉट का चार्जर भी आपको रखा हुआ मिल रहा है। ये आपको तब मिलेगा जब आप बारह जीबी रैम वाला वेरिएंट लोगे। अगर आप आठ जीबी रैम वाला वेरिएंट लोगे तब आपको 68 वॉट का चार्जर मिलेगा। तो दो तरीके के आपको बॉक्स मिलते हैं, ये आप ध्यान रख लेना। वैसे सरप्राइज किया मोटो ने एक और चीज़ देखे, आपको स्क्रीन प्रोटेक्टर भी डिस्प्ले के ऊपर लगा हुआ मिलता है। पहली बार किसी मोटो के फोन के अंदर ये स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा हुआ मिला है, तो आपको डे वन पे टेम्पर्ड ग्लास ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, नॉर्मल स्क्रैचेस वगैरह से प्रिवेंट कर लेगा। अब डिजाइन के अंदर यहाँ पे तीन कलर हैं, दो कलर के अंदर तो आपको वीगन लेदर फिनिश मिलती है और तीसरा जो कलर है उसके अंदर एक्रिलिक फिनिश मिलती है। अब ये एक्रिलिक फिनिश कैसी है, मेरे को तो इन लोगों ने वीगन लेदर वाला ही भेजा है तो उसका आइडिया आपको नहीं दे सकता, लेकिन ये वीगन लेदर भाई एक मैट फिनिश लेके आती है, गंदी होती नहीं है, हल्का सा एक सॉफ्ट टच लेके आती है और साथ में कर्व्ड एजेस है, कर्व्ड डिस्प्ले है। फोन हाथ में ना बहुत अच्छी तरीके से फिट होता है, बहुत कंफर्टेबल ये फोन आपको फील होगा। वेट भी एग्जैक्ट आपको चेक कराऊं 189 ग्राम तक ही पहुंचता है। तो फोन दिखने में आपको कैसा भी लगे लेकिन फोन हैंडी बहुत है, कंफर्टेबल काफी है। अब बिल्ड के अंदर पीछे वीगन लेदर है, गिर के ये चीज टूटेगी नहीं, बीच में मेटल फ्रेम है, उसकी भी बिल्कुल आपको टेंशन नहीं है। I P sixty eight की रेटिंग है, नॉर्मली इसे 50 मीटर तक पानी में डाल दोगे वो भी 30 मिनट तक, तो भी इस फोन को कुछ नहीं होगा। वैसे एक चीज बिल्ड के अंदर क्लियर नहीं है, वो है इसकी डिस्प्ले, उसमें कौन सी प्रोटेक्शन है इसका कहीं पे भी इन लोगों ने मेंशन नहीं किया है। मैंने फ्लिपकार्ट पे भी ढूंढने की कोशिश की है और यही रीजन हो सकता है कि इन लोगों ने पहली बार किसी मोटो के फोन पे एक प्री अप्लाइड स्क्रीन प्रोटेक्टर भी लगा के दिया है। वैसे डिस्प्ले क्वालिटी के अंदर कोई टेंशन नहीं है, यहाँ पे आपको एक कर्व्ड पंचुअल वाली पी ओलेड डिस्प्ले मिलती है, 1.5 के रेजोल्यूशन वाली है और बेजल्स भी एक नंबर आपको मिलते हैं। इतने दिनों में एक भी बार मुझे कोई टच इश्यूज नहीं आए, कोई मिस टच जिसे कहते हैं। इवन इस टेस्ट के अंदर भी आप ध्यान से देख रहे होगे, जहां पे भी मैं टच करना चाह रहा हूँ वो आसानी से हो रहा है। फ्लिकर प्रिवेंशन भी यहाँ पे दिया है। नॉर्मल एमोलेड में कम ब्राइटनेस में फ्लिकरिंग वगैरह होती है ना, तो वो भी यहाँ पे नहीं है, तो आंखों के लिए भी डिस्प्ले अच्छी है। वैसे नॉर्मली यहाँ पे तीन कलर प्रोफाइल आपको मिलती है। बाय डिफॉल्ट ये विविड पे सिलेक्ट होकर आता है एंड विविड के अंदर भी ना इसकी कलर एक्यूरेसी बहुत अच्छी फील होती है। मैंने इसकी डिस्प्ले वन प्लस ट्वेल्व are के साथ कंपेयर की थी, इसका ग्रीन वाला पार्ट देखो वो कितना अच्छा इसने मेंटेन किया है और ये ब्लैक्स में जो स्टार्स हैं वो वन प्लस ट्वेल्व are के कंपैरिजन में इसने कितने अच्छे मेंटेन किए हैं। इसके ब्लैक्स भी बहुत अच्छे आपको फील होंगे। वैसे हाँ, यूट्यूब के अंदर ये फोर के तक पहुंच रहा है और साथ में एच डी आर भी सपोर्ट करता है। एच डी आर का आपको प्रॉपर सपोर्ट यहाँ पे मिलता है, लेकिन नेटफ्लिक्स के अंदर ना सिर्फ वाइड वन एल वन का सपोर्ट है, यहाँ पे कोई एच डी आर का सपोर्ट नहीं है और फोर के शो कर रहा है। लेकिन फोर के के अंदर जब मैंने यूट्यूब पे वीडियो प्ले की थी ना, कहीं कहीं मुझे फ्रेम ड्रॉप मिले। तो यूट्यूब में फोर्टीन फोर्टी प्लस एचडीआर पे ये वीडियो स्मूथ चला रहा है। वैसे इसके अलावा डिस्प्ले यूज करने में तो काफी स्मूथ है। वैसे तो आपने रिफ्रेश रेट देखा है 144 हर्ट्ज तक पहुंच जाता है, लेकिन नॉर्मली आपको भी पता है कि किसी किसी गेम में ही 144 हर्ट्ज चलता है, वरना नॉर्मली पूरी यूआई और ऐप्स जो है 120 हर्ट्ज के अंदर ही चलते हैं। बट इतना ऑप्टिमाइज्ड है कि मोस्टली सारे ऐप्स ना 120 हर्ट्ज के अंदर चलते हैं एंड सारे ऐप्स काफी स्मूथ फील होते हैं। और हाँ, ब्राइटनेस की भी कोई टेंशन नहीं है। आउटडोर में इस फोन को लेके जाना, डायरेक्ट सनलाइट में भी इस फोन को यूज कर सकते हो। फिंगरप्रिंट स्कैनर भी डिस्प्ले के अंदर ही है। हल्का सा मुझे पोजीशन इसके नीचे फील हुई, लेकिन काम हर बार कर रहा है, फास्ट भी कर रहा है और एक भी दिन इसने धोखा नहीं दिया। अब कुछ लोगों का ये भी सवाल रहता है कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले क्या मिलती है इसमें, तो जनरली जैसे दूसरे फोन्स में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलती है, मोटो के फोन्स में वैसी नहीं है। यहाँ पे एक पीक डिस्प्ले होती है, जैसे फोन को हल्का सा हिलाओगे या फोन की डिस्प्ले को हल्का सा एक बार टैप करोगे तो ये जो डिस्प्ले वो जल उठेगी। अब यहाँ पे जब भी कोई नोटिफिकेशन आएगी, बेस्ट पार्ट इस पीक डिस्प्ले का ये रहता है, उसके आइकन पे आप क्लिक करोगे एंड वहीं से आप रिप्लाई कर सकते हो, उसको डिलीट कर सकते हो, उसको रिमूव कर सकते हो। तो yes, normal always on display से थोड़ी सी अलग है, लेकिन यहाँ पे आपको फोन अनलॉक करने की जरूरत नहीं है और वहीं से आप रिप्लाई कर सकते हो। तो इस तरीके से इन लोगों ने इंप्लीमेंट किया है। खैर अब साउंड क्वालिटी का बताऊं तो आपको क्लियर दिख जाएगा। देखो नीचे बॉटम में एक स्पीकर है, एक टॉप पे स्पीकर है, यहाँ पे डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट है, स्पेशल ऑडियो का भी सपोर्ट है। जैसा कि इस प्राइस में होता जा रहा है, यहाँ पे कोई हेडफोन जैक नहीं है, तो इस फोन के अंदर भी आपको हेडफोन जैक नहीं मिलता। लेकिन साउंड क्वालिटी एक ही लाइन में आपको बताऊं तो बहुत कमाल की है, लाउड डिटेल बेस भी प्रोड्यूस कर रहे हैं, इसमें आपको बिल्कुल निराशा नहीं होगी। इवन सॉफ्टवेयर भी इस बार चेंज हो चुका है। इस बार इन लोगों ने हेलो यूआई करके दिया है और वो चल भी एकदम लेटेस्ट रहा है। एंड्रॉइड 14 पे ये फोन चल रहा है। अपडेट प्रॉमिस भी बहुत तगड़ा कर दिया है। तीन मेजर अपडेट मिलेंगे, चार साल तक सिक्योरिटी अपडेट मिलेंगे। अब इनका ट्रैक रिकॉर्ड थोड़ा सा खराब है। आपको भी पता है किसी मोटो यूजर से अगर आप पूछते हो तो हाँ, एंड्रॉइड अपडेट्स इतने टाइम पे ये लोग नहीं देते हैं। होप इस फोन के साथ ये ना हो और इसमें टाइम से अपडेट आए, क्योंकि अगर ये काम कर देते हैं सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस नेक्स्ट लेवल है। फोन पहले तो एकदम क्लीन है, कोई ब्लोटवेयर नहीं है, कोई एड्स नहीं है। सॉफ्टवेयर के एनिमेशंस आपको शो करता हूँ। ऐप ओपन करते हो, क्लोज करते हो, वहीं से खुलते हैं, वहीं पे बंद होते हैं। विजिट एनिमेशन देखो, वो भी कितना स्मूथ फील होता है। वैसे इस यूआई के अंदर और पिछली जो यूआई चल रही थी उसमें बहुत मेजर डिफरेंस आपको फील नहीं होगा। जहां पे फील होगा वो होगा नोटिफिकेशन पैनल के अंदर। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल गए एंड ये नया वाला जो नोटिफिकेशन पैनल है वो एकदम अलग फील हो रहा है। लॉक स्क्रीन पे आपको कस्टमाइजेशन के भी काफी ऑप्शन मिल गए हैं और सॉफ्टवेयर के अंदर जो भी फीचर दिए गए ना वो थोड़ा और एक्सप्लेन करके, मतलब ग्राफिक्स वगैरह ऐड किए ताकि आप आसानी से समझ सको कि वो फीचर जो है कैसे काम करता है। और पुराने वाले मोटो में सारे फीचर जैसे चॉप टू आपको फ्लैश जगाना, चॉप टू बंद करना, ये भी मिलता है। शेक करते हो तो कैमरा ओपन हो जाता है। एक रेडी फॉर करके भी ऑप्शन मिलता है, वो बहुत कूल है। मतलब फोन को लैपटॉप से कनेक्ट कर लोगे तो पूरा का पूरा फोन ना आप लैपटॉप पे यूज कर सकते हो। फोन वैसे का वैसे ही रहेगा, लेकिन फोन का पूरे ऐप्स आप अपने लैपटॉप में यूज कर सकते हो। और इसी के अंदर एक ऐसा भी है कि फोन के ऐप्स को आप विंडोज की तरह खोल सकते हो। इवन इसका फ्रंट कैमरा भी ना एज अ वेबकैम यूज कर सकते हो। यहाँ पे एक मोटो कनेक्ट करके भी फीचर ऐड हुआ है। ये नॉर्मल कास्टिंग जैसा ही फीचर है जैसे काफी फोन्स में होता है, लेकिन ये बहुत स्टेबल फील हुआ, बहुत रिस्पॉन्सिव फील हुआ। एंड काफ़ी फ़ोन में आपने कास्टिंग देखी होगी कितनी अटकती है, यहाँ पे वो चीज़ नहीं है। वैसे Secure Folder भी है इसके अंदर, जिसके थ्रू आप app lock, dual apps, app hide वगैरह कर सकते हो। काफ़ी लोगों को ये चीज़ें करनी आती नहीं है। मैंने काफ़ी टाइम पहले एक साठ सेकंड की शॉर्ट वीडियो बनाई है, उसको आप फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में, आसानी से सीख जाओगे और ये सारे फीचर भी आप चला सकते हो। तो यस, जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा, अगर ये अपडेट प्रॉमिस पे अच्छा काम कर ले, इनका सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस बहुत ही कमाल का है। वैसे अभी तक आपको ये वीडियो भी कमाल की फील हो रही है, सब कुछ समझ आ रहा है, तो प्लीज लाइक एंड शेयर कर देना, इससे वीडियो चल जाएगी। क्योंकि अब हम परफॉर्मेंस की कंफ्यूजन दूर करने जा रहे हैं। स्नैपड्रैगन का सेवन जेन थ्री प्रोसेसर है, U F S two point two की स्टोरेज है, जिसकी सबसे ज्यादा टेंशन आपको मिलती है। दोनों के पहले मैं आपको स्कोर्स दिखा देता हूँ। एन टू टू स्कोर्स देखें तो वो साढ़े आठ लाख के क्लोज चले जाते हैं, और आपको रीड एंड राइट स्पीड दिखाऊं स्टोरेज की तो वो भी एक जीबी के क्लोज पहुंच जाती है। अब इसके स्टोरेज के स्कोर्स और वन प्लस ट्वेल्व are के स्टोरेज के स्कोर्स आप कंपेयर करोगे तो हाँ डिफरेंस आपको मिलेगा। वन प्लस में आपको यू एफ एस थ्री पॉइंट वन की स्टोरेज मिलती है, लेकिन बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है। एंड इसीलिए जब मैंने स्पीड टेस्ट किया था ना साइड बाय साइड, तो छोटे छोटे ऐप्स में ना कई बार मोटो वाले पहले खोल दे रहे थे। एंड यही एक रीजन है कि ऑप्टिमाइजेशन इन लोगों ने बहुत अच्छी की है। इन सात दिनों के अंदर ये फोन नॉर्मल टास्क के अंदर, स्पेशली नॉर्मल हैवी टास्क के अंदर ना ये फोन बिल्कुल नहीं अटका है। खैर कुछ लोगों का ये भी सवाल है गेमिंग कर सकते हैं, तो भाई एन टू टू साढ़े आठ लाख के आ रहे हैं, बीजीएमआई के अंदर ये स्मूथ प्लस एक्सट्रीम सपोर्ट करता है। हाँ आप गेमिंग इस पे कर सकते हो। और इवन जायरो प्लेयर हो भाई, जायरो की परफॉर्मेंस देखो उसके अंदर भी बिल्कुल डिले नहीं है। लेकिन यही कहूंगा कि अगर आपको नॉर्मल हैवी काम करने हैं तभी इस फोन को लेना, क्योंकि इस प्राइस में ना बहुत हैवी गेमिंग वाले फोन आसानी से आपको मिल जाते हैं। तो आप हैवी गेमर हो तो आपको चूज करना पड़ेगा कि आपको अगर बहुत हैवी गेमिंग करनी है तो बेटर रहेगा कि आप एक गेमिंग फोन की तरफ जाओ, लेकिन अगर आपको हैवी मल्टीटास्किंग करनी है तो आप आसानी से इस फोन को भी चूज कर सकते हो। होप ये परफॉर्मेंस वाली चीज क्लियर हो गई। अब हीटिंग को लेके काफी लोग का सवाल है। देखो पतला फोन है, गर्म होता है ये फोन, लेकिन इस चीज को भी मैंने बहुत डेप्थ में टेस्टिंग की है। देखो पहले मैं आपको सीपीयू थ्रॉटलिंग दिखाना चाहता हूँ। ये फोन पे मैंने तीन अलग अलग टेस्ट किए। पहले पंद्रह मिनट का ग्राफ चेक किया तो बानवे परसेंट थ्रॉटल हुआ, फिर उसके बाद तीस मिनट का ग्राफ चेक किया तो पचासी परसेंट का थ्रॉटल हुआ, फिर एक घंटे का इसका ग्राफ चेक किया तो अस्सी परसेंट का थ्रॉटल हुआ। एंड तीनों ग्राफ अपने ध्यान से देखे, कहीं पे भी रेड में नहीं गया। कुछ लोगों को ये सवाल होता है कि ये ऐप करता क्या है, तो ये ऐप आपके प्रोसेसर पे बहुत ज़्यादा प्रेशर डालता है एंड ये बताता है कि अगर आप 15 मिनट हैवी टास्क करोगे तो इसका ग्राफ कितना ज़्यादा नीचे जाएगा, और ये ग्राफ अगर रेड में जाता है तो टेंशन वाली बात है। लेकिन तीनों टेस्ट में ये ग्राफ रेड में नहीं गया, तो अपनी ये परफॉर्मेंस मेंटेन करता है। लेकिन फोन गर्म भी होता है, स्पेशली डिस्प्ले की साइड से ये फोन टच करने में गर्म फील होगा आपको अगर बहुत हैवी टास्क करोगे। 41 42 डिग्री तक ये फोन फ्रंट से पहुंच जाता है। अब ये फोन सेम बैक से भी 41 42 डिग्री पहुंचता है, लेकिन वो गर्म फील होता नहीं, क्योंकि वहां पे आपको वीगन लेदर फिनिश मिलती है। इवन फ्रेम भी इसका मेटल का है ना, तो वो भी 38 40 डिग्री तक पहुंच जाता है। बट ये जो टेस्ट था वो एक्सट्रीम टेस्ट था, मतलब सीपीयू थ्रॉटलिंग एक घंटे की चल रही है, फिर हम टेम्परेचर चेक कर रहे हैं एंड 42 डिग्री बहुत ओवर हीटिंग टाइप पे ही नहीं पहुंचता। और इसका ग्राफ भी वही शो कर रहा है कि इसके अंदर कोई ओवर हीटिंग जैसा नहीं है। फोन गर्म जरूर होगा कि अगर आप हैवी टास्क करोगे वो भी मैक्सिमम 42 डिग्री तक, लेकिन फोन इंप्रेस सबसे ज्यादा करेगा आपको कैमरे के अंदर। 50 एमपी का मेन है, 10 एमपी का आपको टेलीफोटो मिलता है, 13 एमपी का अल्ट्रावाइड है जो मैक्रो कैमरे की तरह भी काम करता है। तो तीन कैमरे हैं, तीनों ही काम के कैमरे हैं। एंड ट्रस्ट मी, ये कोई फोटो मैं आपको दिखा रहा हूँ वो एडिटेड नहीं है, मैं भी सरप्राइज हुआ था, आप भी सरप्राइज हो गए। कैमरे के कलर्स सीरियसली बहुत इंप्रूव हो चुके हैं, कैमरे के स्किन टोन्स बहुत इंप्रूव हो चुके हैं, डिटेल्स के अंदर कोई मुकाबला नहीं है। इन लोगों ने कुछ कहा है कि हम लोगों ने पेंटोन के साथ कोलैबोरेट किया है, पता नहीं उसका एक रीजन हो सकता है कि भाई बहुत ही अच्छी फोटोज आ रही हैं। नॉट ओनली ह्यूमन सब्जेक्ट, कहीं पे भी किसी भी चीज़ की फोटो खींचते हो वो बहुत ज़्यादा डिटेल फील होती है। नॉर्मली भी आप जूम कर सकते हो फोटोज के अंदर, क्योंकि यहाँ पे टेलीफोटो है तो थ्री एक्स के अंदर भी कुछ फोटोज आप देखो, उसके अंदर भी कितनी कमाल की डिटेल है, कलर स्किन टोन्स यहाँ भी अच्छे हैं। और टेलीफोटो मेनली यूज़ करोगे आप पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर, तो यहाँ पे चार डिफरेंट एम एम लेंथ है। इसका फ़ायदा क्या होता है कि एक जगह खड़े होकर आप चार अलग अलग पोर्ट्रेट शॉट्स खींच सकते हो। एंड ट्रस्ट मी जो 45 एम लेंथ वाला जो पोर्ट्रेट शॉट्स है ना, वो बहुत ही कमाल के लगते हैं। मैं सारी फोटोज गूगल ड्राइव में सेव कर रहा हूँ। मैंने वन प्लस ट्वेल्व are के साथ भी गूगल ड्राइव में फोटोज दी थी, लेकिन काफ़ी लोग सोच रहे हैं वो एडिटेड है, तो भाई नहीं यार, इस बार इन लोगों ने मोटो ने कमाल किया है। और लो लाइट के अंदर भी देखो, नॉर्मल फोन्स जो है पोर्ट्रेट के अंदर स्ट्रगल करते हैं, लेकिन यहाँ पे डिटेल्स ही इतनी आ रही थी कि पोर्ट्रेट शॉट्स भी लो लाइट के अंदर कमाल का काम कर रहे हैं। लो लाइट में भी डिटेल्स, स्किन टोन्स, कलर्स बहुत अच्छे हैं। अब ऐसा नहीं कि एकदम परफेक्ट फोटो आ रही है, जब पीछे ना बहुत हार्श लाइट कंडीशन होगी तो कई बार आपको मेंटेन करने के लिए, मतलब कि आप भी विजिबल रहो, तो आसपास हल्का सा एक वाइट वाइट शेड सी आ जाती है, कपड़ों पे भी वो आपको दिखेगी। तो ये आई थिंक कोई बग हुआ, इस चीज़ को भी ये फिक्स कर सकते हैं। वैसे थर्टीन एम पी का जो अल्ट्रा वाइड है वो तो अच्छा काम कर रहा है, उसमें भी कलर स्किन टोन्स बहुत मस्त आ रहे हैं। डे टाइम में ना हल्की हल्की सी डिटेल भी आपको वो दे देता है। लो लाइट के अंदर डिटेल्स जरूर कम हो जाती है, बट यहाँ पे आपको ब्राइट इमेज मिल रही है। अब ये मैक्रो की तरह काम करता है, तो कुछ मैक्रो फोटोज भी आप देखो, उसके भी रिजल्ट्स काफी अच्छे आ रहे हैं। वहाँ पे भी हल्की हल्की सी आपको डिटेल मिल जाती है एंड उससे भी आप यूज कर सकते हो। बट जैसे मैंने कहा था कि एकदम परफेक्ट नहीं है, एक तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। दूसरा है कि वीडियो बनाते हो तो फोर के में जब आप वीडियो बना रहे हो तो हल्का हल्का सा यहाँ पे भी ये फ्रेम ड्रॉप कर रहा है। वीडियो बन तो एकदम स्टेबल रही है, लेकिन हल्के हल्के से फ्रेम ड्रॉप हो रहे हैं, क्योंकि स्टेबिलिटी जब मैंने चेक की थी टेन एटी पी के अंदर भी स्टेबिलिटी मिलती है, बट वहां पे कोई फ्रेम ड्रॉप वगैरह नहीं है। तो ये फोर के के साथ कुछ पंगा है इनका। वीडियो चला रहे हैं डिस्प्ले में, वहां पे भी फ्रेम ड्रॉप है, वीडियो बना रहे हैं तो वहां पे भी फ्रेम ड्रॉप है। खैर ये चीज सिर्फ वीडियो के अंदर है, फोटोज के अंदर तो बहुत इंप्रेस करेगा। अब सेल्फी कैमरा भी इंप्रेस करेगा। फिफ्टी एम पी का सेल्फी कैमरा है यार, और ऑटो फोकस भी लेके आता है। एंड सबसे पहले डिटेल्स चेक करो भाई, बहुत ही कमाल की डिटेल्स आ रही है। मेरी बीएड वगैरह पे जो अकेला अकेला हेयर है ना, उसे भी आप डिस्टिंग्विश कर सकते हो। लाइट कंट्रोल इसका बहुत अच्छा है। पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर एज डिटेक्शन देखो, उसके अंदर भी लाइट कंट्रोल देखो, बहुत अच्छा फील होगा। लो लाइट के अंदर भी काफी ब्राइट इमेजेस आ रही हैं, स्किन टोन्स कलर्स यहाँ पे भी कमाल के हैं। पोर्ट्रेट शॉट्स में जनरली फोन सेल्फी कैमरे में तो स्ट्रगल करते हैं, यहाँ पे वो भी अच्छे आ रहे हैं। अब यहाँ पे भी वही वीडियो वाला सीन है, देखो वीडियो स्टेबल तो बन रही है, फ्रंट कैमरे से भी आप फोर के में वीडियो बना सकते हो। जैसे मैंने कहा गूगल ड्राइव में जरूर फोटोज चेक करना, मैं इतना ज्यादा कहता नहीं हूँ, लेकिन इस बार इन लोगों ने यार कमाल किया है। और दो चीजें बताना तो भूल ही गया, स्नैपचैट या इंस्टाग्राम वगैरह यूज करते हो तो वहां पे भी आप अल्ट्रा वाइड वगैरह टेलीफोटो वगैरह यूज कर सकते हो। जनरली फोन्स ये चीज देते नहीं है। और बेस्ट पार्ट यहाँ पे तीन माइक भी है, एक टॉप पे है, एक बॉटम में है, एक साइड में भी है, उसकी भी क्वालिटी चेक करो।
फ्रंट कैमरे से वीडियो बन रही है, इसमें तीन माइक है और एक टॉप पे है, एक बॉटम में, एक साइड में, पीछे रोड भी है। और आपको मुझे लग रहा है उस ट्रैफिक की बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही होगी क्योंकि साउंड क्वालिटी इसके माइक की बहुत कमाल की है।
तो यस, काफ़ी टाइम से डिमांड थी कि भाई फिक्स करो फिक्स करो कैमरे को, तो हाँ काफ़ी फिक्स किया है। एक तो जो इश्यूज मैंने बताए वो भी फिक्स कर दें, कैमरा नेक्स्ट लेवल हो जाएगा।
अब बैटरी के अंदर मेजर कंसर्न है लोगों को, चार हज़ार छः सौ एम एच की बैटरी है, वो कैसी है? तो बैटरी स्टेट चेक कराता हूँ आपको। फाइव जी के ऊपर मैंने लगातार यूज़ किया है, साढ़े छः घंटे का मुझे स्क्रीन ऑन टाइम मिला है, इवन विद गेमिंग। आराम से बैटरी स्टेट्स को रोक के चेक कर लेना। अब ये तब निकल के आया जब मैं लगातार बैक टू बैक ये सारे ऐप टेस्ट करता रहा। बट जैसा मोटो के फोन्स में रहता था आइडियल ड्रेन, तो क्या यहाँ पे भी वो आइडियल ड्रेन मिलता है? तो शाम को चार बजे मैंने फोन को रख दिया, चौदह परसेंट बैटरी थी, रात को ग्यारह बजे चेक किया तो ग्यारह परसेंट बैटरी हुई, तो बहुत बड़ा आइडियल ड्रेन नहीं है। यहाँ पे फाइव जी नेट लगातार ऑन था। फिर मैंने रात का भी आइडियल ड्रेन चेक किया, रात को ग्यारह बजे मैंने ग्यारह परसेंट पे छोड़ दिया, सुबह नौ बजे उठा तो सात परसेंट बैटरी हुई। तो यहाँ पे भी बहुत मेजर आइडियल ड्रेन नहीं है एंड यहाँ पे भी नेट ऑन था। अब काफी लोगों का ये भी सवाल है कि अगर हम नेट ऑफ ही कर देंगे तो भी आइडियल ड्रेन मिलेगा। तो हाँ, जैसे रात को दस बजे मैं सोया सेवेंटी सेवन परसेंट छोड़ के, सुबह जो उठा सात बजे तो सेवेंटी फाइव परसेंट थी। तो ये नेट ऑफ करके छोड़ के सोगे तो आपको बहुत ही कम आइडियल ड्रेन मिलेगा। तो हाँ, इस चीज को भी इंप्रूव किया है और एक नई सेटिंग भी ऐड की है इस चीज के लिए, improve the battery life while inactive. इन लोगों ने ये चीज ऐड की है, इसकी वजह से हो सकता है उतना कम आपको आइडियल ड्रेन मिल रहा है, वरना सीरियसली कई बार दस दस परसेंट का आइडियल ड्रेन था इनके मोटो के फोन्स में। तो बैटरी लाइफ भी ऑप्टिमाइज्ड है और चार्जिंग टाइम तो कमाल का ही है। वन ट्वेंटी फाइव what का जो चार्जर है वो अट्ठारह मिनट के अंदर इस फोन को जीरो से हंड्रेड चार्ज कर देता है। कुछ लोग पूछेंगे भाई हम सिक्सटी एट वाला अगर लेते हैं तो वो चालीस मिनट के अंदर ही जीरो से हंड्रेड चार्ज कर देता है, तो वो भी काफी फास्ट है। अब वायरलेस चार्जिंग भी, वो भी छोटी मोटी नहीं, पचास वॉट की आपको वायरलेस चार्जिंग भी मिलती है, रिवर्स वायरलेस चार्जिंग भी है, मतलब इस फोन से किसी और फोन को भी चार्ज कर सकते हो या ईयरफोन्स वगैरह भी चार्ज कर सकते हो, वो भी दस वॉट की स्पीड से। तो ये चार्जिंग एक्सपीरियंस तो इस फोन का बहुत ही अच्छा है। अब नेटवर्क के अंदर भी कुछ लोगों का सवाल है, देखो फाइव जी एकदम कांस्टेंट चल रहा है, फाइव जी प्लस प्लस तक यहाँ पे मुझे मिल गया था, फोर जी प्लस भी इस फोन के अंदर है। अब जैसे मैंने माइक क्वालिटी के टेस्ट आपको ऑलरेडी बता दिया है, तीन माइक है भाई, कॉल क्वालिटी के अंदर बिल्कुल टेंशन मत लेना, कॉल क्वालिटी बहुत अच्छी है। यहाँ पे सिम स्लॉट जरूर ऐसा है जहाँ पे आप दो सिम यूज कर सकते हो, यहाँ पे एस डी कार्ड का ऑप्शन नहीं है, प्रॉक्सिमिटी सेंसर भी डेडिकेटेड है, तो आपको कॉल एक्सपीरियंस भी अच्छा मिलेगा। अब सबसे ज़्यादा सवाल आए थे कॉल रिकॉर्डिंग को लेके, तो यहाँ पे गूगल का ही डायलर है, मतलब इसमें आप कॉल रिकॉर्डिंग कर तो सकते हो, लेकिन जैसे आप कॉल रिकॉर्डिंग पे दबाते हो ना तो एक अनाउंसमेंट ये कर देता है, जिसकी वजह से जिससे आप बात कर रहे हो उसको पता चल जाता है कि आपने कॉल रिकॉर्डिंग शुरू कर दी है। इसका एक सॉल्यूशन है कि सेटिंग्स में जाना, वहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन में प्ले ऑडियो टोन करके उसको ऑन कर लेना। अब इसका फायदा क्या है, रिकॉर्डिंग पे दबाओगे ना तो एक बीप का साउंड आएगा, बट इसे ऑन नहीं करोगे तो एक बहुत लंबी लाइन वो बोल देती है कि भाई कॉल रिकॉर्डिंग शुरू हो गई है। तो हाँ, ये थोड़ा सा आप कर सकते हो, बट इसी तरीके से इसकी कॉल रिकॉर्डिंग है। अब आखिरी में क्या इस फोन को आपको लेना चाहिए? मेरे हिसाब से अगर बत्तीस हज़ार का जो फ़ोन मिल रहा है नॉर्मली, तीस हज़ार में ऑफर में आप इस फ़ोन को ले लेते हो, तीस हज़ार में तो यार बहुत ही एक बैलेंस्ड फ़ोन बना दिया है। मोटो के फ़ोन शुरू से काफ़ी बैलेंस्ड रहते थे, लेकिन हर बार कैमरे की वजह से थोड़ा सा ही पीछे और कई लोग रिकमेंड नहीं कर पाते थे। इस बार इन लोगों ने वो भी इंप्रूव किया है और तीस हज़ार के अंदर तो बहुत बढ़िया ये वैल्यू फॉर मनी है। आपको जो हायर वेरिएंट मिल रहा है उसको तभी जाके आप सोच सकते हो कि वन ट्वेंटी फाइव what का चार्जर चाहिए और बारह जी बी रैम चाहिए कि परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी हो जाए, बिल्कुल भी दिक्कत ना दे। वरना सात दिन के अंदर जितना भी टेस्ट किया मुझे तो बहुत अच्छा फील हुआ। फिर भी पॉजिटिव नेगेटिव जैसे भी मैं लिख के बताता हूँ आपको, तो इस फोन के भी आपको लिख के दे देता हूँ, आप आसानी से डिसाइड कर सकते हो।
मैं ऐसी सिंपल वीडियोस बनाता हूँ, इस बार थोड़ी सी लंबी हो गई, ज़्यादा डिटेल में हो गई, बट होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को पे करना, आप लोगों की सपोर्ट की बहुत जरूरत है। अभी भी फोन को लेकर कोई सवाल रहेगा तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछना, अपने दोस्तों यारों के साथ ही वीडियो शेयर कर देना। मिलते हैं आप लोग अगली वीडियो में। Thanks for watching and love for all.